अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ये game देख रहे हैं आप लोग, इस game का नाम है Pong, P O N G. जी हाँ, और आज ये जो game है ये मैं आपको बनाना सिखाऊंगा। ये game देखने में तो बहुत सिंपल है लेकिन खेलने में बहुत इंटरेस्टिंग है। जैसे कि आप लोग देख सकते हो इस game में हमारे पास दो प्लेयर्स हैं और एक Ball है, और अगर किसी भी प्लेयर ने Ball को टच नहीं किया तो सामने वाले प्लेयर को जो है एक पॉइंट मिल जाएगा, और जिस प्लेयर ने पहले दस पॉइंट्स बना लिए वो प्लेयर विनर बन जाएगा। अगर आप गेम डेवलपिंग की दुनिया में एक बिगनर हैं और अगर आप बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट गेम्स बनाना चाहते हैं तो ये जो playlist है ये आप लोग के लिए बहुत काम की है।
ये game देखिए आप लोगों ने कितनी सिंपल और कितनी इजी है। जितनी सिंपल और जितनी इजी ये game दिखने में है उतनी ज़्यादा बनाने में भी सिंपल है। तो आज की video में हम लोग ये देखेंगे कि किस तरह से ये game बनाई जाती है और इसमें जो हम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का जो इस्तेमाल करेंगे वो हमारे पास c sharp है। अगर आपको c sharp programming language नहीं आती, कोई दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आती है जैसे जावा है या सी प्लस प्लस है, तो भी आप लोग ईजिली कर सकते हो, ठीक है। और जो एडिटर हम इसमें यूज़ करेंगे, जो I D E जो यूज़ करेंगे वो हमारे पास unity है। unity बहुत ईजी है डाउनलोड करना। मैं जो लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आपको दो चीज़ें डाउनलोड करनी है, एक आपको Unity Hub download करना है और एक unity एडिटर डाउनलोड करना है। मैं यूट्यूब पर एक playlist बना दूंगा unity प्रोजेक्ट्स के नाम से, जहां पर मैं अपने तमाम डिफरेंट डिफरेंट जितने भी वीडियो गेम्स होंगी वो मैं अपलोड करता रहूँगा, ताकि आप लोग उससे काफ़ी कुछ सीख सकें। तो फिर चलें बगैर टाइम वेस्ट किए हम अपनी स्क्रीन की तरफ चलते हैं।
तो हम आ गए हैं अपनी स्क्रीन की तरफ और आप यहाँ देख सकते हैं मेरे पास Unity Hub भी डाउनलोड हुआ हुआ है और यहाँ पर unity एडिटर भी डाउनलोड हुआ हुआ है। दोनों में क्या फ़र्क है जब हम अभी प्रोजेक्ट स्टार्ट करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। अच्छा, game बनाने के लिए कुछ एसेट्स रिक्वायर्ड होते हैं, कुछ सामान रिक्वायर्ड होता है, कुछ पिक्चर्स रिक्वायर्ड होती हैं जो कि मैंने इस फोल्डर के अंदर रखी हैं। इस फोल्डर को मैं ओपन करता हूँ तो आप देखें यहाँ पर हमारे पास एक Ball है और हमारे पास प्लेयर है और और भी बहुत सारी चीज़ें, बैकग्राउंड है और बहुत सारी चीज़ें जो आपको वक्त के साथ साथ पता चल जाएंगी ये सब क्या हैं। ये सब हमारी game में यूज़ होगा। इन तमाम आइटम्स की जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, तो आप वहाँ से ईज़िली डाउनलोड कर सकते हो। चलें फिर हम अपनी game बनाना शुरू करते हैं। हमने सबसे पहले Unity Hub open करना है। Unity Hub से हम बहुत सारे प्रोजेक्ट्स जो हैं मैनेज कर सकते हैं, एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट भी कर सकते हैं। और ये ओपन हो रहा है और ये ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप एक न्यू का बटन देख सकते हैं ब्लू कलर का, उस पर क्लिक करना है आपने। इसके बाद आपने यहाँ पर अपना प्रोजेक्ट का नाम देना है। मैं Pong Game के नाम से एक ऑलरेडी प्रोजेक्ट बना चुका हूँ, इसलिए मैं एक न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट कर रहा हूँ जिसका नाम मैं रख रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ Pong, और टू डी सेलेक्ट करना है because it's a two D game. यहाँ पर आप अपनी प्रोजेक्ट की लोकेशन सेलेक्ट कर सकते हो कि कहाँ आपने अपना प्रोजेक्ट सेव करना है और क्रिएट पे क्लिक कर देना है आपने। यहाँ पर अब हमारा unity एडिटर जो है वो ऑटोमेटिकली ओपन होगा। It will take some time. अच्छा, जब तक ये ओपन हो रहा है आपके पास एक और चीज़ डाउनलोडेड होनी चाहिए, विजुअल स्टूडियो, जो कि मैं आपको बताना भूल गया था video के स्टार्टिंग में। मैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा विजुअल स्टूडियो 2019, जहाँ पर हम अपनी c sharp की जो है कोडिंग करेंगे।
अच्छा, ये ओपन हो चुका है हमारे पास, ठीक है। अब हम अपना प्रोजेक्ट स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपके पास एक स्क्रीन है, एक टू डी ग्रिड अपीयर हुआ हुआ है। अच्छा, क्योंकि ये एक टू डी गेम है, एक थ्री डी गेम नहीं है, तो आप कैमरा यहाँ देख सकते हो बीच में वाइट कलर का सेंटर में। तो ये कैमरा इस तरह से सेट हुआ हुआ है कि हर चीज़ जो है वो टू डी के पर्सपेक्टिव से आपके पास शो होगी। तो अब हम वो तमाम इमेजेस या एसेट्स ले आते हैं जो कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में दिखाया था फोल्डर। यहाँ पर आपको नीचे एक एसेट्स का फोल्डर दिख रहा होगा, आपने उस पर क्लिक करना है। फिर अंदर आकर आपने कहीं पर भी राइट क्लिक करना है और ऊपर जाके क्रिएट पे क्लिक करना है। फिर एक नया फ़ोल्डर आपने बनाना है। फ़ोल्डर पे क्लिक करने के बाद आपने इस फ़ोल्डर का जो नाम है वो रखना है स्प्राइट्स या इमेजेस या कुछ भी आप रख सकते हैं, एसेट्स कुछ भी आप रख दें। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एसेट्स के फ़ोल्डर के अंदर एक सब फोल्डर हमने बनाया है जिसका नाम है स्प्राइट्स, जिसके अंदर हम तमाम अपना जो जो भी इमेजेस हैं वो तमाम इंपोर्ट करेंगे, लेकर आएंगे। यहाँ पर आपने राइट क्लिक करना है, ठीक है, और फिर आपने जो है इंपोर्ट न्यू एसेट पे क्लिक करना है। वैसे आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके भी इमेजेस को ला सकते हो यहाँ पे, और ऐसे भी कर सकते हो। फिर जहाँ पर आपकी इमेज जो है पड़ी हुई है, मेरी डेस्कटॉप पे पड़ी हुई है, और आ, मुझे मेरा फ़ोल्डर नहीं मिल रहा है, one second, Pong game assets, हाँ यहाँ पर है Pong Game एसेट्स, ठीक है। और यहाँ से आपने तमाम सबको सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट ऑल करें और फिर इंपोर्ट कर लें। अच्छा, ये इंपोर्ट हो रहा है आपके पास, और आपके पास देखें यहाँ पर तमाम जो है जितना भी एसेट है आपका वो सब आ चुका है। अब सबसे पहले हम बैकग्राउंड लगाएंगे। हम बैकग्राउंड को ड्रैग करके हमारी हायरार्की पेन जो है उसमें ले आएंगे। आपने बैकग्राउंड पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर बराबर में एक इंस्पेक्टर पेन जो है वो खुल जाएगा, जहाँ पर तमाम प्रॉपर्टीज़ होंगी उस बैकग्राउंड इमेज की। ट्रांसफॉर्म कंपोनेंट के अंदर जो पोजीशंस हैं आपके पास ज़ीरो होनी चाहिए, मेरी बाय डिफ़ॉल्ट ज़ीरो है। इसके बाद स्केल जो है वो आप, आप जो है ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव कर दें एक्स में, और वाई में भी ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव कर दें, और ज़ी तो आप ऐसे ही रहने दें। अब यहाँ पर एक स्प्राइट रेंडरर कंपोनेंट है। हम ये चाहते हैं कि जो हमारी बैकग्राउंड इमेज है वो गेम में सबसे पीछे रहे, यानी अगर आप एक बॉल डालेंगे वो बैकग्राउंड इमेज जो है वो बॉल को कवर ना कर ले, बैकग्राउंड इमेज सबसे पीछे रहे, इसके बाद बॉल्स और प्लेयर्स उसके ऊपर आएँ। तो उसके लिए आप देख सकते हो एक सॉर्टिंग लेयर के नाम से एक प्रॉपर्टी है, हम ऐड सॉर्टिंग लेयर पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम एक नई सॉर्टिंग लेयर ऐड करेंगे। प्लस के साइन को क्लिक करने के बाद हम एक नई सॉर्टिंग लेयर बनाएंगे जिसका नाम हम रखेंगे बैकग्राउंड। इससे ये होगा कि जो भी हम न्यू ऑब्जेक्ट्स ऐड करेंगे वो बैकग्राउंड के ऊपर ही शो होंगे, उसके पीछे नहीं छुप जाएंगे। फिर आप हमारी बैकग्राउंड लेयर को ड्रैग करके डिफ़ॉल्ट लेयर से ऊपर ले आएँ। फिर आपने दोबारा से जो है बैकग्राउंड पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपने सॉर्टिंग लेयर पे डिफ़ॉल्ट से हटा के इसको बैकग्राउंड कर देना है। बैकग्राउंड कंप्लीट होने के बाद हमें मेन कैमरा पे क्लिक करना है हिरार्की पेन में। मेन कैमरा ऑब्जेक्ट आपके पास ये कंट्रोल करता है कि जब गेम रेडी हो जाएगी तो आपको किस तरह से शो की जाएगी। इंस्पेक्टर पेन में एक कैमरा कंपोनेंट है जिसका साइज़ आपको 5 से हटाकर 3 करना है। इसके बाद बैकग्राउंड की प्रॉपर्टी में आपने बैकग्राउंड कलर जो है वो चेंज करके बिल्कुल ब्लैक कर दें, तमाम जो वैल्यूज़ हैं वो ज़ीरो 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 हो जाएँ। जब आपका बैकग्राउंड बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं होता तो ये जो कलर हमने चूज़ किया है ब्लैक, वो स्क्रीन की एजेस पर शो होता है। अब हम सेट करेंगे हमारा प्लेयर। हम प्लेयर को जो है ड्रैग करके हमारी सीन में ले आएंगे। इसको हम थोड़ा सा जो है वो ज़ूम कर लेते हैं ताकि हर चीज़ प्रॉपरली दिखे हमें। अच्छा, अब इस प्लेयर की जो है हम पोजीशन ज़रा थोड़ी सेट कर लेते हैं। अच्छा, अब हमारा पैडल या जो प्लेयर है हमारा, हमें उस पर क्लिक करना है और इंस्पेक्टर टूल में हमें इसको, उसका जो नाम है उसको चेंज करके जो है हमें इसको पैडल वन कर देना है। और एक टैग का ऑप्शन है, एक ड्रॉप डाउन मेन्यू खुलेगा, उसमें आपको प्लेयर का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अच्छा, अब आप इस पैडल की जो है पोजीशन सेट कर दें। एक्स पे मैं ले लेता हूँ माइनस फोर ले लेता हूँ और वाई हम ले लेते हैं ज़ीरो और ज़ेड तो ज़ीरो ही रहेगा। और इसके बाद हम इसका जो है स्केल सेट करेंगे जो कि ज़ीरो पॉइंट फाइव रखेंगे हम एक्स पे और वाई पे जो है हम रखेंगे वन पॉइंट फाइव। ठीक है जी, क्योंकि ये एक टू डी गेम है इसलिए हम सिर्फ एक्स और वाई को ही चेंज कर रहे हैं। अब तक हमने अपना जो पैडल है, पैडल नंबर वन, वो हमने प्रॉपरली जगह पे पोजीशन कर लिया, सेट कर लिया उसको। अब हम अपने पैडल नंबर वन में कुछ न्यू कंपोनेंट्स ऐड करेंगे। हम अपने पैडल नंबर वन पे जो है क्लिक करेंगे और इसके बाद जो ऐड कंपोनेंट का एक बटन है उस पर हम क्लिक करेंगे। इसके बाद जो है उसमें हम एक कंपोनेंट ऐड करेंगे, रिजिड बॉडी टू डी आपने सेलेक्ट करना है। जो सिर्फ रिजिड बॉडी लिखा हुआ है वो हमारे पास थ्री डी के लिए यूज़ होता है जब हम थ्री डी गेम्स बना रहे होते हैं। हमें यहाँ पर रिजिड बॉडी टू डी सेलेक्ट करना है। रिजिड बॉडी टू डी से हमारे पैडल पर ग्रेविटी अफेक्ट करना शुरू हो जाएगी और फिर c sharp स्क्रिप्ट की मदद से हम इस पैडल को मूव कर सकते हैं। रिजिड बॉडी टू डी के अंदर यहाँ पर एक प्रॉपर्टी है बॉडी टाइप की, उसके ड्रॉप डाउन आप उसको क्लिक करेंगे मेन्यू को और किनेमैटिक्स को क्लिक कर देंगे डायनामिक्स की जगह। अच्छा, अब इसके बाद हम ऐड कंपोनेंट पे जो है दोबारा क्लिक करेंगे और एक और नई प्रॉपर्टी ऐड करेंगे बॉक्स कोलाइडर टू डी के नाम से। बॉक्स कोलाइडर टू डी आपने सर्च करना है, ठीक है, और इस पर आपने क्लिक करना है। बॉक्स कोलाइडर हमने इसलिए लगाया है ताकि हमारी जो बॉल है वो हमारे पेडल से बाउंस होती हुई जाए। अब आता है ज़रा थोड़ा सा मुश्किल पार्ट। अब हमें अपने पेडल को जो है मूव करना है ऊपर नीचे, तो वो मूव करवाने के लिए हम एक स्क्रिप्ट ऐड करेंगे। एसेट्स के फोल्डर में हम जाएंगे और यहाँ पर जो है क्रिएट करेंगे और यहाँ पर फोल्डर बनाएंगे एक नया, उसका नाम रखूँगा मैं स्क्रिप्ट्स।
इस स्क्रिप्ट के फ़ोल्डर के अंदर हम अपनी तमाम स्क्रिप्टिंग्स ऐड करेंगे। मैं इस पर क्लिक करूँगा और एक नई स्क्रिप्ट क्रिएट करूँगा। मैं क्रिएट पे जाऊँगा और c sharp स्क्रिप्ट है उस पर क्लिक करूँगा और इसका नाम रखूँगा, स्क्रिप्ट का नाम प्लेयर कंट्रोल्स। हम पैडल के ऑब्जेक्ट पर क्लिक करेंगे और जो हमारी प्लेयर कंट्रोल्स की जो स्क्रिप्ट है ना उसको ड्रैग करके ड्रॉप कर देंगे जहाँ इंस्पेक्टर है ना पैडल का, जहाँ पर हमने रिजिड बॉडी 2D और हमने जितने भी डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं वहाँ पर ड्रॉप कर देंगे। इसके बाद हम अपनी स्क्रिप्ट को ओपन करेंगे और हमारी जो स्क्रिप्ट है वो विजुअल स्टूडियो में ओपन हो जाएगी। और ये ओपन हो रहा है, लेट्स वेट. और ये हमारे पास ओपन हो गया है। तो सबसे पहले आप ऊपर देख सकते हो हमारे पास कुछ नेम स्पेसेस गिवन हैं। अगर आपको पहले से प्रोग्रामिंग आती है, पहले से थोड़ा सा आइडिया है प्रोग्रामिंग के बारे में, तो आपको पता होगा ऊपर नेम स्पेसेस हैं। ये क्लास कहलाती है जिसका हमारे पास एक ओपनिंग ब्रैकेट है और एक क्लोजिंग ब्रैकेट है, ठीक है। इसके बाद क्लास के अंदर हमारे पास फंक्शंस आते हैं। एक स्टार्ट का फंक्शन है हमारे पास और एक अपडेट का फंक्शन है। स्टार्ट का फंक्शन तब यूज़ होता है जब हम अपनी गेम लॉन्च करते हैं। अपडेट के फंक्शन पे हम ये बताएंगे कि किस बटन को प्रेस करके हमारा जो पेडल है वो मूव करेगा। तो चलें फिर कोडिंग को ज़रा शुरू करते हैं और यहाँ पर मैं कुछ वेरिएबल्स बनाऊँगा। सबसे पहले मैं लिखूँगा यहाँ पर पब्लिक और यहाँ की कोड लिखूँगा। इसके बाद वेरिएबल का जो नाम है मैं दूँगा मूव अप और उसके अंदर वैल्यू मैं असाइन करूँगा की कोड डॉट डब्ल्यू, यानी जैसे ही हम डब्ल्यू प्रेस करेंगे हमारे पास जो है आ, ये जो है ऊपर जा ऊपर जाने लगेगा पैडल, ठीक है। इसके बाद जो है हम एक और आ, जो है वेरिएबल बनाएंगे, इसको कॉपी पेस्ट करके पब्लिक की कोड मूव डाउन और की कोड जो है हम एस रखेंगे कि जैसे ही मैं डाउन प्रेस करूँगा, यानी अगर मुझे नीचे जाना हो तो मैं एस प्रेस करूँ, ठीक है। इसके बाद पब्लिक फ्लोट स्पीड, यानी जो है हमारे पास आ, उसकी स्पीड कितनी होगी हमारी पैडल की। स्पीड के नाम से मैंने एक वेरिएबल बनाया और उसमें मैं स्पीड असाइन कर रहा हूँ टेन, ठीक है। और इसके बाद मैं एक और वेरिएबल बनाऊंगा जिसका नाम हमारे पास होगा बाउंड वाई, इसकी डेटा टाइप होगी फ्लोट और इसका मतलब ये है कि मैं कितना ज़्यादा अपने पेडल को ऊपर तक लेके जा सकता हूँ। उसकी वैल्यू मैंने दी टू पॉइंट टू फाइव। एक और लास्ट मैं वेरिएबल बनाऊंगा जो मैं प्राइवेट रखूँगा, जिसका नाम मैं रखूँगा रिजिड बॉडी टू डी, जिसे मैं सिर्फ डिक्लेयर करूँगा, इसे मैं कोई वैल्यू असाइन नहीं कर रहा। अच्छा जी, ये हमारे पास हो गए वेरिएबल्स कंप्लीट, ठीक है। ये जो हमने वेरिएबल्स पब्लिक रखे हुए हैं वो हमारे पास unity के इंटरफेस पर जहाँ हम काम कर रहे थे वहाँ पर शो होंगे, लेकिन जो प्राइवेट रखा हुआ है वो शो नहीं होगा। अब हम अपने स्टार्ट के फंक्शन में हम रिजिड बॉडी का जो वेरिएबल है उसको यूज़ करेंगे और उसके अंदर हम गेट कंपोनेंट का फंक्शन लगाएंगे। unity में हमारे पास बहुत सारे फीचर्स होते हैं अलग, और भी अगर आप इनको एक्सप्लोर करोगे आहिस्ता आहिस्ता तो आप लोगों को समझ आने लगेगा। इसके बाद हम अपने अपडेट के फंक्शन में कोडिंग लिखेंगे।
ये कोडिंग अगर आपको बहुत मुश्किल लग रही है तो मैं आपको ये डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा, आप इजीली उसको एक्सेस कर सकते हो। इसके बाद इफ़ स्टेटमेंट में हम लोग एज अ कंडीशन दे रहे हैं input dot get key move up, यानी जैसे ही हम uh, जो है डब्ल्यू प्रेस करेंगे या अप का कोई भी हम कीवर्ड जो है प्रेस करेंगे कीबोर्ड पे, तो हमारा जो प्लेयर है वो हमारा ऊपर मूव हो जाएगा। और इसके बाद एल्स if हम देंगे, इसमें हम एज अ कंडीशन देंगे अगर हमारा जो है इनपुट डॉट गेट की मूव डाउन, यानी जैसे ही अगर कोई डाउन का बटन प्रेस करेगा, जैसे एस प्रेस करेगा, तो हमारी जो प्लेयर है पेडल है वो डाउन मूव कर जाएगा। इसके बाद लास्ट कंडीशन हमारे पास आएगी हमारी एल्स की कंडीशन, जिसके अंदर हम देंगे कि अगर हमारा प्लेयर कुछ भी प्रेस नहीं करता तो हमारा जो पेडल है वो स्टिल रहेगा। अच्छा, अगर आप कोडिंग की वर्ल्ड में जो है बिगनर हैं तो आपने ये ज़रूर ध्यान रखना है कि आप जब भी कोडिंग कर रहे हो आपका सिंटैक्स जो है वो प्रॉपर होना चाहिए, कोई गलती नहीं होनी चाहिए, कोई कॉमा आगे या पीछे नहीं होना चाहिए, वरना एरर आ जाते हैं और फिर उन एरर को रिज़ॉल्व करना फिर बाद में बहुत मुश्किल होता है। अच्छा, यहाँ पर लास्ट में जो हम कोड लिख रहे हैं वो ये लिख रहे हैं कि हमारा जो पेडल है वो हमारा बाउंड्रीज से जो है बाहर ना चला जाए, यानी स्क्रीन के अंदर ही रहे। ओके, सो एल्स if के जो कंडीशन है उसमें हम लिखेंगे position dot y is less than minus bound y, and इसके ब्रैकेट्स के अंदर हम लिखेंगे position dot y is equal to minus bound y. Okay, अब transform dot position is equals to position. तो ये हमारा कोड जो है वो कंप्लीट है एक पेडल के लिए फाइनली। और अब हम चलते हैं इसको सेव करते हैं। आपने प्रेस करना है कंट्रोल प्लस एस को प्रेस करें और ये सेव हो जाएगा। अच्छा, अब हम अपने unity में आ चुके हैं और यहाँ गेम का जो ऊपर टैब है उस पर प्रेस करें और आपने क्या करना है, यहाँ पर हमारी गेम जो है वो रन होगी, ठीक है। हमें दिखेगी किस तरह से गेम चलेगी और ये सीन व्यू है हमारा, ठीक है। और हम प्ले पे क्लिक करेंगे और वेट अ मिनट, और ये रन हो रही है गेम हमारी। और आप देख सकते हो ये गेम हमारी है और हम मैं ऊपर नीचे जो है प्रेस कर रहा हूँ डब्ल्यू और एस और ये ऊपर नीचे हो रहा है, ठीक है। It's working perfectly. अच्छा, अगर हम पैडल वन के ऑब्जेक्ट पर दोबारा क्लिक करें और हम अपने प्लेयर कंट्रोल की स्क्रिप्ट पे आएँ और यहाँ देख सकते हैं वेरिएबल्स शो हो रहे हैं हमारे पास जो हमने डिक्लेयर किए थे वेरिएबल्स। ये हम कोई भी की चूज़ कर सकते हैं, ठीक है, डब्ल्यू और एस की जगह, ठीक है। और स्पीड भी चेंज कर सकते हैं। जो वेरिएबल्स हमने यहाँ लिए थे ना, आप देख सकते हैं यही तमाम वेरिएबल्स वहाँ शो हो रहे हैं, सिर्फ प्राइवेट वाला शो नहीं हो रहा, ठीक है। बाकी यहाँ तमाम शो हो रहे हैं।
अच्छा, अब हम अपना सेकंड पेडल बनाएंगे और फर्स्ट पेडल को डुप्लीकेट करेंगे और यहाँ पर सेकंड पेडल को रीनेम कर देंगे और उसको पेडल टू का नाम देंगे हम। डुप्लीकेट करने से ये फ़ायदा हुआ कि सेकंड पेडल ने वो तमाम कंपोनेंट्स और वो तमाम स्क्रिप्टिंग ले ली जो कि फ़र्स्ट पेडल में थी। यहाँ पर हम वेरिएबल्स में इसकी एरो की चेंज कर देंगे। डब्ल्यू की जगह मैं अप की ले लूँगा सेकंड पेडल के लिए और एस की जगह डाउन की। अच्छा, अब सेकंड पेडल की जो पोजीशन है उसको थोड़ा सेट कर लेते हैं। मैं इसे थोड़ा जूम कर लूँ और सेकंड पेडल जहाँ फर्स्ट पेडल था उसी में, उसी के पीछे है बेसिकली, तो वहाँ से मैंने निकाला और यहाँ पर मैं कहीं रख देता हूँ। इसकी पोजीशन मैं सेट करूँगा, एक्स की पोजीशन मैं फोर कर देता हूँ यहाँ पे। आप देख सकते हो कि जो पेडल है वो ऑटोमेटिकली सेट हो गया। अब मैं इसको प्ले करूँगा गेम को और मेरे जो Paddles हैं वो काम करेंगे। आ, देखें एरो की से जो दोनों Paddles जो हैं वो काम कर रहे हैं, डब्ल्यू और एस से और अप और डाउन की से दोनों Paddles काम कर रहे हैं। इसके बाद बारी आती है हमारी बॉल की। हम अपनी बॉल सेट करेंगे। एसेट्स के फोल्डर के अंदर एक स्प्राइट्स का एक फ़ोल्डर था हमारे पास, उसमें बॉल थी, वो ड्रैग करेंगे और ड्रॉप कर देंगे हमारी स्क्रीन पर। इसके बाद बॉल के ऑब्जेक्ट पर हम क्लिक कर रखेंगे और फिर एक टैग उसमें ऐड करेंगे। टैग हम ऐड टैग करेंगे और इसके बाद एक नया टैग जो है उसमें क्रिएट करेंगे। प्लस के साइन पे क्लिक करेंगे और एक नया टैग बनाएंगे B A double L ball, ठीक है, और वो टैग जो है हम ऐड कर देंगे और यहाँ पर हमने ऐड कर दिया। बॉल का स्केल हम चेंज करेंगे, एक्स में हम रखेंगे ज़ीरो पॉइंट फाइव और वाई में भी हम रखेंगे ज़ीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। अब आप देख सकते हो कि बॉल का साइज़ बिल्कुल परफेक्ट हो गया है, छोटा सा हो गया है, तो ये सही लग रहा है हमें, ठीक है। अब हम कुछ कंपोनेंट्स ऐड करेंगे हमारी बॉल में। सबसे पहले हम एक कंपोनेंट ऐड करेंगे रिजिड बॉडी टू डी, ठीक है, और इसके बाद एक और कंपोनेंट हम ऐड करेंगे सर्कुलर कोलाइडर टू डी के नाम से, ठीक है। सर्कुलर कोलाइडर टू डी के नाम से हम ऐड करेंगे क्योंकि एक सर्कल है इसलिए हम सर्कुलर कोलाइडर टू डी ऐड करें। अगर कोई स्क्वायर होता तो हम बॉक्स करते, जैसे कि हमने प्लेयर में किया था। अच्छा, सर्कुलर कोलाइडर टू डी में हमारे पास एक प्रॉपर्टी है रेडियस के नाम से, जिसे हमें ज़ीरो पॉइंट टू थ्री करना है ताकि हमारा जो कोलाइडर है ग्रीन कलर का वो प्रॉपरली बॉल के साथ जो है वो टाइटली जो है अटैच हो जाए। जैसा कि मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ, आप देख सकते हैं ग्रीन कलर का आपको दिखेगा एक, मैं रेडियस बढ़ाता हूँ, देखें ग्रीन कलर का दिखा ना आपको कोलाइडर। तो ये कोलाइडर प्रॉपरली हमें टाइटली अटैच करना है बॉल के साथ, तो इसलिए हमने ज़ीरो पॉइंट टू थ्री इसको दिया है। आप लोगों को एक मटेरियल की प्रॉपर्टी दिख रही होगी, उस मटेरियल की प्रॉपर्टी में हमें ये बॉल बाउंस को ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। हमने ड्रैग किया और यहाँ पर ड्रॉप कर दिया मटेरियल में। इसके बाद हम अपने रिजिड बॉडी के जो कंपोनेंट है उसमें जाएंगे और इसके बाद यहाँ पर एक मास प्रॉपर्टी है जो हम वन से हटाकर जो है ज़ीरो पॉइंट वन कर देंगे। लीनियर ड्रैग हम ज़ीरो रहने देंगे और ये एंगुलर ड्रैग भी ज़ीरो और ये भी ज़ीरो। अब हमें अपनी बॉल को मूव करवाना है, तो बॉल को मूव करवाने के लिए हम एक नई स्क्रिप्ट क्रिएट करेंगे c sharp की। हम अपने एसेट्स के फोल्डर में एक स्क्रिप्ट का फोल्डर हमने बनाया था, उसमें राइट क्लिक करेंगे, एक c sharp की स्क्रिप्ट हम क्रिएट करेंगे। इसका नाम मैं रख रहा हूँ बॉल कंट्रोल, ठीक है।
Ball कंट्रोल हमने नाम रख दिया है। अब हम इसे ओपन करेंगे, ठीक है। तो ये विजुअल स्टूडियो में ओपन हो जाएगा। Okay, it's opening, let's wait. Okay, open हो चुका है। अच्छा, जैसा कि मैंने आपको बताया था ऊपर कुछ नेम स्पेसेस या पैकेजेस हैं, फिर एक क्लास है, उसका ओपनिंग और क्लोजिंग ब्रैकेट, और अंदर हमारे पास दो फंक्शंस हैं, एक स्टार्ट और एक अपडेट का, ठीक है। हम अपनी कोडिंग स्टार्ट करते हैं। हम वेरिएबल बनाएंगे, उसका जो एक्सेस मॉडिफायर है हम प्राइवेट रखेंगे और रिजिड बॉडी टू डी के नाम से हम वेरिएबल बनाएंगे, ठीक है। आर बी टू डी हम लिखेंगे, ठीक है, वेरिएबल का नाम, और ये हम बाद में यूज़ करेंगे, सिर्फ डिक्लेयर कर रहे हैं इसे, ठीक है। अच्छा, अब मैं कुछ फंक्शंस क्रिएट करूँगा, ठीक है। अभी मैं एक फंक्शन क्रिएट कर रहा हूँ गो बॉल के नाम से, जिसकी रिटर्न टाइप है वॉइड। अगर आप एक प्रोग्रामर हैं तो आपको फंक्शंस तो क्रिएट करना आते ही होंगे, ठीक है। उसके अंदर मैं लिखूँगा कि जैसे ही जो मेरी बॉल है, अगर जैसे ही हमारी गेम स्टार्ट होगी तो मेरी बॉल या तो लेफ़्ट पे मूव कर जाएगी रैंडमली, या तो वो राइट पे मूव कर जाएगी, ठीक है। इसमें मैं एक रैंडम रेंज दूंगा और कुछ कंडीशंस दूंगा इफ़ और एल्स की, कि अगर मेरी जो है गेम जैसी स्टार्ट हो तो वो रैंडमली कहीं पर भी मूव कर जाए मेरी बॉल, या तो वो लेफ़्ट में मूव कर जाए या तो वो फिर राइट में मूव कर जाए। जब भी हम अभी हम गेम जब स्टार्ट करेंगे तो आपको समझ आएगा किस तरह से हो रहा है। ओके, सो ये मेरी इफ़ की कंडीशन जो है माइनस फिफ्टीन, ओके, और फिर मेरी एल्स if की कंडीशन जो होगी वो आएगी यहाँ पे, एल्स if नहीं सॉरी एल्स की कंडीशन आएगी, ठीक है। एल्स की कंडीशन मैं लगाऊंगा यहाँ पे, ठीक है। और इसके बाद R B two D dot add force और फिर न्यू वेक्टर टू और फिर minus twenty comma minus fifteen, ठीक है। अच्छा, हम और भी कुछ फंक्शंस बनाएंगे अभी यहाँ पे, लेकिन इससे पहले जो है हम अपने स्टार्ट के फंक्शन में जाएंगे और यहाँ पर वही जो हमने पहले अपने पेडल के उसमें लिखा था स्क्रिप्ट में, स्टार्ट के फंक्शन के अंदर वही चीज़ यहाँ पर लिखेंगे, R B two D is equals to get component और रिजिड बॉडी, ठीक है। इसके बाद हम इन्वोक के फंक्शन से जो है गो बॉल के फंक्शन को कॉल करेंगे यहाँ पे स्टार्ट के फंक्शन में। इसके बाद हम अपना अपडेट का जो फंक्शन है वो हटा देंगे, उसका हमें कोई काम नहीं है, ठीक है। इसके बाद गो बॉल के फंक्शन के नीचे आप देख सकते हो मैंने दो नए फंक्शंस बनाए हैं। ये मैंने इसलिए अभी बना दिए क्योंकि अगर मैं टाइप करने बैठूंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। मैं आपको यहीं पर एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये जो रीसेट बॉल का जो फंक्शन है वो ये करेगा कि जैसे ही कोई प्लेयर जो है जीत जाएगा तो बॉल जो है वो दोबारा से रीसेट हो जाएगी, यानी बॉल जो है वो दोबारा से अपनी असल पोजीशन में आ जाएगी। इसके नीचे हमारे पास फंक्शन है रीस्टार्ट गेम का, कि अगर प्लेयर जो है वो रीस्टार्ट के बटन पे क्लिक करेगा, जो बटन हम बाद में लगाएंगे, जैसे ही वो उस बटन पे क्लिक करेगा गेम दोबारा से रीस्टार्ट हो जाएगी और दोनों के पॉइंट्स जो हैं, दोनों प्लेयर के पॉइंट्स वो ज़ीरो हो जाएंगे और बॉल भी जो है वो अपनी असल पोजीशन में दोबारा आ जाएगी। लास्ट फंक्शन हमारे पास है on collision enter two D, जिसमें हमारे पास ये हो रहा है कि जैसे ही कोई बॉल किसी पेडल से टकराएगी वो उसकी वेलोसिटी जो है वो ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाएगी, उस पेडल की भी और उस बॉल की भी।
ठीक है। अच्छा, टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है, मैं जो तमाम कोड है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो आप वहाँ से ईज़िली एक्सेस कर सकते हो। अब हम कंट्रोल प्लस एस को प्रेस करेंगे और हमारा कोड सेव करेंगे और unity में आ जाएंगे अब हम, और हम रन करेंगे हमारी गेम को और इंशाल्लाह हर चीज़ परफेक्टली रन करेगी। लेकिन यहाँ पर ये बॉल जो है वो रन नहीं कर रही है, so there must be an error. अच्छा, हमने जो है स्क्रिप्ट हमने अटैच नहीं की हमारे बॉल के ऑब्जेक्ट में, तो हम बॉल के ऑब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे, हमारी स्क्रिप्ट को ड्रैग एंड ड्रॉप करके अटैच कर देंगे। अब हम जो है हम अपनी गेम रन करते हैं। अब देखें बॉल किस तरह से जो है मूव कर रही है। अच्छा, लेकिन मसला ये आ रहा है कि बॉल जो है नीचे चली जाती है बार बार, ठीक है। तो हमें Walls क्रिएट करनी पड़ेंगी ताकि बॉल जो है बाउंस करे चारों तरफ से। Walls क्रिएट करने के लिए हम हिरार्की पेन में एक नया ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे, क्रिएट एम्प्टी पे क्लिक करेंगे और इसके बाद हम इसे रीनेम करेंगे और Walls यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। इसके बाद Walls के ऑब्जेक्ट पे हम क्लिक करेंगे और ट्रांसफॉर्म पे राइट क्लिक करेंगे और रीसेट कर देंगे ताकि सब ज़ीरो हो जाए। Walls के ऑब्जेक्ट पे हम राइट क्लिक करेंगे, क्रिएट एम्प्टी पे क्लिक करेंगे और कुछ सब ऑब्जेक्ट्स बनाएंगे हम। Walls के ऑब्जेक्ट के अंदर ही कुछ सब ऑब्जेक्ट्स हम बना रहे हैं। इसका नाम हम रखेंगे राइट वॉल, ठीक है। इसके बाद राइट वॉल वाले ऑब्जेक्ट में हम एक कंपोनेंट ऐड करेंगे बॉक्स कोलाइडर 2D के नाम से, ताकि हमारी जो बॉल है वो बाउंस बैक हो जाए, उस वॉल से टकरा कर वापस आ जाए, ठीक है। इसके बाद हम डुप्लीकेट करेंगे राइट वॉल को, 3 टाइम्स डुप्लीकेट करेंगे, ठीक है। और सेकंड का नाम देंगे हम लेफ़्ट वॉल, ठीक है, लेफ़्ट वॉल। इसके बाद हम देंगे इसका नाम बॉटम वॉल, ठीक है। और लास्ट में हम दे देंगे टॉप वॉल, ठीक है जी। अच्छा, एक काम करते हैं, इसको बॉटम वॉल कर देते हैं हम, ठीक है, और इसके ऊपर वाली को टॉप वॉल कर देते हैं, ठीक है। ये Walls हैं जिससे बॉल जो है हमारी टकरा कर बाउंस बैक होगी, वापस आ जाएगी। अच्छा, अभी हमारी Walls जो हैं बिल्कुल सेंटर में है सीन के, ठीक है। तो हमें इसे पोजीशन करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम राइट वॉल को पोजीशन करते हैं उसकी प्रॉपर जगह पे। हम एक्स जो है वो लेंगे 5.8, ठीक है, और बाकी वाई ज़ीरो जेड ज़ीरो, ठीक है। इसके बाद स्केल में हम जो है वाई जो है 6 कर देंगे बस, ठीक है। तो प्रॉपर जगह पे पोजीशन हो गया। अब लेफ़्ट पे आ जाते हैं वॉल पे, इसकी पोजीशन में एक्स की जगह बस माइनस फाइव पॉइंट एट करना है ताकि वो बिल्कुल राइट के ऑपोजिट साइड पे चली जाए, ठीक है। इसके बाद स्केल में जो y है वो 6 कर देंगे बस, ठीक है, बाकी सब वैसे ही रहेगा। आप यहाँ देख सकते हो हमारी लेफ़्ट वॉल ग्रीन कलर की। अब हम आ जाते हैं हमारी टॉप वॉल पे। टॉप वॉल में हम y की जो पोजीशन है वो बस 3.5 कर देंगे और स्केल में इसके बाद हम आ जाएंगे और यहाँ 10.7 करेंगे x में और बाकी सब वैसे रहने देंगे, ठीक है। आप यहाँ टॉप पे देखो हमारी टॉप वॉल ग्रीन कलर की। इसके बाद जो है हम आ जाएंगे हमारी बॉटम वॉल पे और इसके बाद इसमें y की जो पोजीशन है वो माइनस थ्री पॉइंट फाइव हम रखेंगे और स्केल जो है बाकी वही 10.7 और बाकी सब वैसा ही रहेगा। बॉटम वॉल हमारी नीचे है। अब फाइनली हम अपनी गेम को रन करेंगे।
अब आप जो है देख सकते हो कि हमारी जो बॉल किस तरह से बाउंस करी है तमाम वॉल से, टॉप वॉल, राइट वॉल, तमाम वॉल से और तमाम जितने भी दो जो Paddles हैं हमारे उनसे किस तरह से बाउंस बैक हो रही है, ठीक है। तो गेम प्रॉपरली रेडी है हमारी पूरी तरीके से, लेकिन बस स्कोर बोर्ड हमें बनाना है, जो कि स्कोर बोर्ड हमने नहीं बनाया है। स्कोर बोर्ड हम ऊपर की तरफ बनाएंगे और बनाने के लिए हम राइट क्लिक करेंगे और क्रिएट एम्प्टी पर क्लिक करेंगे, एक नया ऑब्जेक्ट बनाएंगे जैसा कि हम बनाते आ रहे हैं। और इसके बाद इसका नेम हम देंगे एच यू डी, यानी हेड्स अप डिस्प्ले। और इसके ट्रांसफॉर्म पे हम राइट क्लिक करेंगे और रीसेट कर देंगे ताकि हर चीज़ जो है रीसेट हो जाए। इसके बाद एच यू डी ऑब्जेक्ट पर हम एक स्क्रिप्ट क्रिएट करेंगे। आप ऐड कंपोनेंट से भी कर सकते हो न्यू स्क्रिप्ट करके, लेकिन हम वैसे ही करेंगे जैसे हम करते आ रहे हैं। हम वही क्रिएट पे जाके c sharp स्क्रिप्ट पे हम क्रिएट करेंगे एक नई स्क्रिप्ट को और इसका नाम हम रखेंगे गेम मैनेजर, ठीक है जी। और इसके बाद हम इसे ओपन करेंगे, डबल क्लिक करें और वो विजुअल स्टूडियो में ओपन हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पर मैंने पहले से कुछ कोड लिख दिया है, मैं इस कोड को एक्सप्लेन कर देता हूँ। यहाँ पर हमने चार वेरिएबल्स बनाए स्टार्टिंग में, और जो फर्स्ट टू वेरिएबल्स हैं हमारे पास वो हमारे पास दो प्लेयर्स की स्कोर्स का जो है ट्रैक रखेंगे। थर्ड वेरिएबल हमारे पास लेआउट के नाम से है, जो स्कोर बोर्ड और बटन्स को डिस्प्ले करने में हेल्प करेगा। और लास्ट वेरिएबल हमारे पास एक रेफरेंस है हमारे बॉल ऑब्जेक्ट के लिए। इसके बाद है हमारा स्टार्ट का फंक्शन, जो तब यूज़ होगा जब हमारी गेम सबसे पहले स्टार्ट होगी। और ये अपडेट का फंक्शन हम हटा देंगे, इसमें कुछ नहीं करना हमें। और इसके बाद है हमारे पास स्कोर का फंक्शन। जैसे ही कोई बॉल किसी प्लेयर के पेडल पे टच होगी उस प्लेयर का स्कोर जो है वो बढ़ जाएगा। और जो लास्ट में हमारे पास जी you I function है वो हमारे पास स्कोर बोर्ड को और हमारे पास जो एक बटन होगा रीसेट का उसको डिस्प्ले करने में हेल्प करेगा। और टेन पॉइंट्स पूरे होने पर वो किसी भी एक प्लेयर को जो है वो विनर जो है डिक्लेयर कर देगा। और ये जी you I function जो रीसेट बॉल का जो फंक्शन था हमारा पुराना वाला बॉल की स्क्रिप्ट में, उसको भी ये जो है इन्वोक करेगा, कॉल करेगा। इस स्क्रिप्ट को हम सेव करेंगे और इसके बाद जो है हम आ जाएंगे अपने unity पे और इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे हम हमारे एच यू डी जो ऑब्जेक्ट था उसमें ड्रैग करके ड्रॉप कर देंगे। इसके बाद हम एसेट्स के फोल्डर में जाएंगे और यहाँ पर हम राइट क्लिक करेंगे और एक जी you I skin create करेंगे। क्रिएट पे जाएंगे और फिर एक जी you I skin का ऑप्शन है उस पर क्लिक करेंगे और इस स्किन का नाम हम रखेंगे स्कोर स्किन। स्कोर स्किन। अच्छा, यहाँ पर बराबर में आपको एक फ़ॉन्ट का ऑप्शन दिख रहा होगा इसकी प्रॉपर्टीज़ में सबसे ऊपर, तो यहाँ पर हमें एक फ़ॉन्ट ऐड करना है। तो हम जाएंगे अपने स्प्राइट्स के फोल्डर में और यहाँ पर एक फ़ॉन्ट है कैपिटल और स्मॉल ए से, वो हम इस पर ड्रैग करके वहाँ ड्रॉप कर देंगे। इसके नीचे एक और प्रॉपर्टी है बटन, उस पर क्लिक करके उसका फ़ॉन्ट साइज़ जो है मैं ट्वेंटी कर देता हूँ। यहाँ पे आपको जो रखना है बटन का साइज़ वो आपके ऊपर, इट्स योर चॉइस, ठीक है। और फिर लेबल का साइज़ मैं कर रहा हूँ forty two, again it's your choice, ठीक है, आप जो रखना चाहो आप रख सकते हो। इसके बाद हमने अपने एच यू डी ऑब्जेक्ट पे क्लिक करना है, फिर यहाँ पर लेआउट का एक वेरिएबल है जिस पे हमें क्लिक करना है और स्कोर स्किन जो है सेलेक्ट कर लेना है यहाँ से, ठीक है। Now let's execute our game.
और आप यहाँ देख सकते हो एक स्कोर बोर्ड भी आ चुका है और मैं रीस्टार्ट के बटन पे क्लिक कर रहा हूँ तो बॉल जो है अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे बार बार आई जा रही है, लेकिन स्कोर जो है ना वो इंक्रीज़ नहीं हो रहा है। तो स्कोर को हमें इंक्रीज़ करवाने के लिए, स्कोर को हमें बढ़वाने के लिए हमें एक और स्क्रिप्ट जो है ऐड करनी पड़ेगी राइट और लेफ़्ट Walls पे।
अच्छा, यहाँ पर आप गेम के टैब पर क्लिक करें और फ्री एस्पेक्ट पर सिक्सटीन रेशो नाइन का रेशो सेलेक्ट कर लें ताकि आपकी जो गेम है प्रॉपर एक रेशो में आ जाए। अब हम गेम को रन करेंगे और हम देखेंगे कि आप देख सकते हो कि बॉल जो है वॉल से प्रॉपरली तरीके से टकरा रही है, ठीक है।
इसके बाद हम क्या करेंगे, हम अपनी राइट Walls पे जाएंगे, ठीक है, और यहाँ पर जो है हम जाएंगे स्क्रिप्ट्स पे, फोल्डर पे स्क्रिप्ट्स पे जाएंगे यहाँ पर नीचे, और एक नई स्क्रिप्ट जो है हम क्रिएट करेंगे जिसका नाम होगा साइड Walls, ठीक है। एक नई स्क्रिप्ट हम क्रिएट करेंगे साइड Walls ताकि हमारे पॉइंट्स जो हैं वो इंक्रीज़ होते जाएं, ठीक है। और यहाँ पर साइड Walls को जो है ड्रैग करके ड्रॉप कर देंगे है हम लोग राइट वॉल में भी और लेफ़्ट वॉल में भी, ठीक है। पहले राइट वॉल में कर दिया हमने और अब लेफ़्ट वॉल में भी हम ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे, ठीक है। अब हम इसे ओपन करेंगे और यहाँ अपनी स्क्रिप्ट लिखेंगे। अच्छा, यहाँ पर मैंने एक पहले से फंक्शन क्रिएट करके रखा हुआ है ऑन ट्रिगर एंटर 2D के नाम से, और जो पुराने फंक्शंस थे हमारे स्टार्ट और अपडेट, वहाँ यहाँ पर इनका कोई काम नहीं, वो मैंने बिल्कुल हटा दिए हैं। इस फंक्शन से ये हो रहा है कि लेफ़्ट और राइट वॉल से जैसे ही कोई चीज़ टकराएगी हमारे पास, यहाँ पर वो चीज़ हमारे पास बॉल है, जैसे ही बॉल हमारे पास वॉल से टकराएगी स्कोर जो है वो ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएगा।
अच्छा, इसके बाद ये स्क्रिप्ट सेव करने के बाद हम unity पे आ जाएंगे और यहाँ पर हम जाएंगे अपने राइट वॉल के ऑब्जेक्ट पर हम जो है क्लिक करेंगे और यहाँ पर बॉक्स कोलाइडर 2D में एक इस ट्रिगर के नाम से एक ऑप्शन है, उस पर टिक कर देंगे और सेम एज लेफ़्ट वॉल में भी हम यही करेंगे, इस ट्रिगर के ऑप्शन पे हम टिक कर देंगे। अब हमारी गेम जो है फाइनली कम्प्लीटली रेडी है। It almost took thirty minutes to make this game और फाइनली ये गेम रेडी है। अब आप देख सकते हो हर चीज़ प्रॉपरली काम कर रही है। अब स्कोर भी हो जाएगा, देखना यहाँ पर देखा स्कोर हो चुका है, प्लेयर नंबर वन या टू जो भी है। अच्छा, यहाँ पर एक और स्कोर हो गया और, और मैं डिफरेंट डिफरेंट जो है Game development ट्यूटोरियल्स जो हैं डालता रहूँगा और आपने इस चैनल को जो है अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है जिन जिन ने Game development सीखनी है। और अब फाइनली हम जो है इस गेम को अपने डेस्कटॉप पर जो है लेकर आते हैं। गेम को डेस्कटॉप पर लाने के लिए हम सबसे पहले फ़ाइल पे जाएंगे ऊपर और फिर बिल्ड सेटिंग्स में क्लिक करेंगे। हमें पीसी, मैक और लिनक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद हमें ऐड ओपन सीन्स के बटन पे क्लिक करना है और उसे टिक करना है और इसके बाद हमें जाना है प्लेयर सेटिंग्स के बटन के ऊपर। प्लेयर सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद हमें प्लेयर के टैब पर क्लिक करना है और यहाँ पर जो है डिफ़ॉल्ट आइकन हमें चूज़ करना है। डिफ़ॉल्ट आइकन, वेट,
डिफ़ॉल्ट आइकन यहाँ पर है, ऊपर ही है। अच्छा, इस पर क्लिक करना है और हमें कोई ना कोई डिफ़ॉल्ट आइकन चूज़ करना है। मैं यहाँ पर बॉल चूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। आप कुछ भी चूज़ कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट फीचर्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं हमारे पास unity में। डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस आपको मिलेंगे, आप एक्सप्लोर कर सकते हो यहाँ पर सारे। और इसके बाद जो है हम हमारे पास क्या करेंगे, हम इसके बाद ये कट करेंगे और फिर बिल्ड पे जो है क्लिक कर देंगे। और यहाँ पर हम एक पाथ सेलेक्ट कर लेंगे। मैं डेस्कटॉप पर अपनी गेम रखना चाहता हूँ। मैंने फ़ोल्डर को सेलेक्ट किया और ये मेरे पास आ जाएगी डेस्कटॉप पर। ओके, थोड़ा सा टाइम ले रहा है, लेट्स वेट। तो ये हो चुका है अब, ठीक है। तो ये हो चुका है। अब मैं डेस्कटॉप खोलता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हो मेरी गेम आ चुकी है और कितनी ज़बरदस्त किस्म की मेरी गेम बन चुकी है, आप लोग देख सकते हैं। उम्मीद आप लोग को मेरी गेम अच्छी लगी होगी। Thank you so much.
तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आज के वीडियो आप लोग को बहुत इंटरेस्टिंग लगी होगी। हमने ये जो गेम बनाई है और इस तरह की और भी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग गेम्स जो हैं मैं लेकर आता रहूँगा आप लोगों के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और बेल आइकन पर क्लिक कर सकते हो ताकि मैं जो जो भी वीडियो बनाता रहूँ आप तक पहुँचती रहे। अपना अपने घर वालों का बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।